असलाम अलाइकूं एवर्योवन विल्कम तो माइ चैनल लप्योर लाव स्टोरीज तो कैसे हो आप सब हम सुन रहे हैं अनके हिमापत की एपिसोट 14 और लास्ट एपिसोट में हमने जाना था जो अभी है उसे थोड़ असा शक हो जाता है माईश और पंखुरी पे क्योंकि जो पंखुरी की जो देखने का अंदास है और जो उसकी हरकते हैं उससे वह बहुत कुछ नूट कर लेता है और जो फिर जो है वो दिनर सब लोग दिनर करते हैं अपने रूम पे चल जाते हैं जब अभी अपने रूम पे जाते हूं डॉर आफ को देता है और पलक से पूछता है कि क्या तुम मुझे सच-सच बताओगी कि पंखुरी और माईश की बीच क्या चल रहा है क्योंकि जिनरेशन से मैं बिलोंग करती हूं और पता है मैं बहुत सारे कंट्री से घुम के आया हूं वहां का माहल से वाकिफ हूं मैं तो तुम क्लियरली मुझे बताओगी कि आखिर क्या चल रहा है क्योंकि यार देखो मुझे ना उन दुनों में कुछ कनेक्शन फील होता है कि ज इस तरह से तुमारी बेहन के हरकत है तो एक दम से पलक है वह पूस्ति अब उसने क्या कर दिया तो जो अबीर है वह जो शोरूम पर गय था वो लोग एक लरका जब माईशा को घुर रहा था तो जब पांखुरी का रियक्शन था तो वह सारे सब बोलते तो पलक पिर कर रही हो मुझसे मैं क्या समझू बोलो कि तुम्हें मुझे पर ट्रस्ट नहीं है तो पलक एकदम से बात ऐसा नहीं है ट्रस्ट है तो अगर ट्रस्ट है तो बोलो मुझे क्या हुआ क्या चल रहा है उन दुनों में जो मैं नहीं जानता शायद तुम्हें पता है तो पलक पहला तो सोचती है नहीं बतानी फिर वो बोल देती है कि हाँ भाई वो बोलती है कि जो पंखुरी है वो माईशा से प्यार करती है अभीर को सुनके यह थोरा से शौक तो होता है लेकिन वो बोलता है ठीक है यार तो जो यह बोल के जो पंखुरी पलक है वो तोरी पैने कर जा तब अभी उसे समालता है बोलता है देखो पलक मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं कूल माइंडेड हूँ यार मुझे इस चीज से कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन मैं वरिड हूँ पंखुरी के लिए क्योंकि जिस तरह से माईशा का बिवार है बिवेर है वो अलग है और तुम्हें पता है ओफिस में कितने लोग उस पे मरते हैं वो बस एक आख उठा के किसी को नहीं देखती और कई लोगों को तो मैंने वार्निंग देखे रखा है कि उससे दूर रह और अगर कोई इससे प्यार से बात करने जाए न तो भाई उसकी जौला मुखी रूप देखता है वो लोग और फिर वो अपने आप ही दूर हो जाती है इसलिए मैं थोरा सा वरिड हूँ पंखोरी के लिए पताने आगे क्या होगा तो पलक बोलते हैं गार मैंने उससे समझा ही थी लेकिन मैं उससे अप मैं किसी को प्यार करने से नहीं रो देखो मुझे पता है तो मुझे से बहुत प्यार करते हैं और मैं भी करती हो यार दोनों मेरे दिल के करीब है माईशा थोरी जादा है यार मेरे लिए लेकिन हां अगर दोनों मुझे बहुत क्यूट लगते हैं अगर मुझसे कुछ हो इन दोनों को साथ मिलाने के लिए तो हिसे तुम फिक्र मत करो और मैं माईश fenuguri से बात करोंगा तो फिर इलग बाते करते हैं और सोज्याते हैं और अधिर पंखुरी वह आज की सारे présentं को करके याद HOLATT और हला भी बाते हैं तो अपने दिल में भ whipping लेकर सोच रही हं और खुद से ही मे अगे कर रही थी कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि जब भी पंखुरी उसके पास आती है उसकी दिल के धर्कने बढ़ जाती है और वो उनसे ठीक से बात भी नहीं कर पाती है उनके सामने उसके बोलती ही बंद हो जाती है तो डिसाइड करती ही कि वो थोरी सी डिस्टेंस मेंटेन कर गया पंखुरी से तो देखते हैं आगे फिर सब लोग सो जाता है उस दिन सुभा होती है सब अपने अपने टाइम पर उठती है एस वर्वजल मैशा हमारी अर्ली मॉर्निंग उठती है उठके फ्रेश होती है और फिर आपनी प्रेयर करना लगती है और इस बार थोरी अलग चीज होती है जो हमारी पंखुरी है जो हमेशा से ही लेट उपती है आज वो बहुत चल्द उट जाती है और उटके वो एकदम से माईशा की रूम के पास आ जाती है और बस अपनी प्यार भरी नजरों से माईशा को एक टक देख रही थी ऐसे वनो उसकी नजरों पे सारी दुनिया की प्यार समाई हुई थी और उन्ही प्यार भरी नजरों से वो माईशा को देख रही थी फिर कुछ देर देखने के बाद जब माईशा उटने लगती है तो पंखरी फिर चली जाती है अपनी रूम में जाके फ्रेश होके अपनी जो काना जी की मूर्ती काना जी की पुजा करती है फिर वो नीचे आती है और तब तक जो माईशा है वो नीचे जाके गार्डन एरिया पे जा चुकी थी तो पंखरी जब नीचे आती है तो पलक उसे देखके एकदम शौक हो जाती है कि पलक उसे भी अर्ली मॉर्निंग उपने का आदत है तो लेकिन पंखरी के तो यह आदत नहीं थी वो तो भई लेट मॉर्निंग उठती है तो जब पलक उसको देख तो वह शौक हो जाते है और वह विए जाम से उसकी सासु वो माम की तरफ देख के बहुदी है मज़े तो लगटाया आज सूरज डूसरी और से उठी है तो जो उसकी विए पांखुरी को देख के ठीक थूरी शौक फोजित है क्योंकि उनको भी पंकुरी का पता होता है तो वो भी भूलती है हाँ हाँ बेटा मुझे भी ऐसा लगता है कि आज सूरच दूसरी दिशा से उठी है तो पंकुरी उन दोनों के सामने के बोलते है मैं समाज रही हूँ आप दोनों क्या मीन कर रहे हो यह सुभा सुभा आप दोनों मेरी टांग की जाय मत करो उठके यार ली नीन टूट गई इसमें क्योंसी बरी बात है तो पलक उसके सामने जाती है और उसके फॉरहर्ट पर हाट रहे के बोलते तेरा दिमाग ठीक है इतने सालों में तेरी नीन कभी नहीं टूटी आज अचानाक तेरी नीन टूट के हाव इस पॉसिबल तू हमारी पंखुरी ही है ना कई डूपलिकेट तो नहीं तो बोलतो एक्दम से उलते हाट मैं पंखुरी हूँ हूँ ऐसा कोई बात नहीं यार टूट गेई निन अब इतना भी परशान मत कर यार टीज मत कर इतना भी तो ना ना मैं टीज कहा करे यार मैं इतने सालों में जब भी तुझे अल्ली मॉर्णिंग उठाने के लिए जाती थी तू कितना चिलाती थी मुझ पे तुझे याद है और कई बार तो ऐसा हुआ मैं इरिटेट होके तुझे पानी का मग डाल दाती थी तुझे और तू जो बवाल करती थी यार अभी भी मैं वो चीज याद करके डर जाती हूं और मैं तुझे अर्ली मॉर्निंग उठाने के लिए नहीं जाती तू तू आज कैसे उठ गई तो बोलती या तब की बात अलग थी आप की बात अलग है तो बोलती क्यों ऐसा क्या हो गया तो पंखुरी थोरी मुस्कुरते पंखुरी बात जाके थोरी से जुक के उसकी कानवा बोलती है तब सिर्फ हम थे और आप तेरी बेहन को जो है मुहबत की बीमारी लग गई है तो पंखुरी बोलती है आई है मेरी बेहन तो बहुत रोमेंटिक बाते करते हैं ये अंधास भी देख रहे हैं क्या बात है तो पंखुरी बोलती क्या करें आप जिन से महबत हुई है उन पर उनके अंदर शाहित रोमेंस की कोई चीज नहीं है इसलिए भगवान ने सारे रोमेंटिक जो चीज है सब मुझे पर डाल दिये तुपलक एगदम से हस दिये तो उसकी सास्तों मुझे तुम दोनों खुजूर भुजूर क्या करें मुझे भी बलो मैं भी हसुत हो रहा है तो पलक बोलती कुछ नहीं हूँ तो जो पंकरियो इधार उदा देख रही है तो जो पलक है बोलती है आपका जो मेडम है वो गार्ड़न इरिया पे है चाहे तो अप जा सकते हो तो वो बोलती नहीं मैं बस रही थी है कि नहीं तो हां हां सब समझते हैं हम तभी जो है अभी आ जाता है और बोलती है यार मुझे थुरा अर्ली ओफिस जाना होगा क्योंकि नूर्साइट पे आज बॉस बॉस आने वाला है तो मैं थोरी पहले ही निकल जाओंगा आप प्रिक्फस्स दे दो तो बोलत मैं के तारव देकते खिंखते जा लेकर आतेरी उनको मैं सेता जाती नहीं जाती हुँ वह यदए-ऊ-प्रिक्फस्सक्र करने लिए या फूल की महग को जो है वो सूंग रही थी और उसकी फेस पे मासूमिया दिख रही थी तो जब पंखुरी उसको इस तरह से देख ती तो बस मन में बुलती यार ये कितनी क्यूट है कितनी क्यूट लग जही है लेकिन जब इसकी गुस्से वाली मोट को देखती हूं पता नहीं इसकी ये क्यूटनेस कायब हो जाती है तभी वो जो पंखुरी हो बुलते है वो हेलो मैडम ब्रेकफस्स नहीं करनी है क्या तुमको तो जब माईशा बात सुनती है तो वो एक्तम स बोलते है जी मैडम हां आती हूं तो यह बोलकर उचली जाती है और जाती है जाके पंखुरी को जाती है पंखुरी को कुछ ज्यादा नहीं बोलते है तो पंखुरी अपने मन में बोलती है कि ये क्या चीज है ना गूड मॉर्निंग ना कुछ और ना क्या ये क्या अभी हदे इसका फिर वो अपनी मन में बरबर आते बरबर आते वो अंदर चली आती है तो सब लग ब्रिक्फस्ट करने लगते हैं जो माईशा का छोड़ा भाई है वो आता है और बोलते जी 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 आप मुझे खिला होना तो माईशा ठीक है आजा तो अपनी गोदी में उसको लेता है और उसे खिलाने लगती है माईशा का तो मूड थूर असा ज्यादा नहीं थूर असा खराब हो चेगे क्योंकि पीछले अगले दिन तो इसने गूड मॉर्निंग बोला था आज इसने गूड मॉर्निंग नहीं बोला रूपर से एकदम से साइड हो के चले गए या सा मना कि वो वह आपे खरी ही नहीं तो मन में ही बोले ती कि ौग मुझी एग्नोर क्यों गक्रही हैं तो तब जो पलक हो उसकी शोल्डर पर टैप कता तो तो जो औरहें थे क्या होँआ कहा पर एक ऊंखी हो गई तो उद्धे कई से ब्रेकफस्स कर ले क्या कुछ हुआ थो और गै तो तो नहीं कुछ नहीं थ मैंना लिका काल पर पेक भूलते मिस्ट्र आबिर बोग मैं आपको कल भून था कि आप जल्दी आजाई रहा हुँ तो ओना मैं मैं प्छले IDs box मिनिट से आपका विट अंप जल्दी pompes od home prof09 जुख टेया तो वह मैं मैंशय की तरफ दिल्टे यार मुझे पहले जाना है इमर्जंसी तुम अपने टाइम पे ही आ जाना तो माईशे बोती ठीक है सर आप जाओ तो जाते जाते बोलते कि मैं डाइवर को बोल तुम्हें आके ले जाए तो एकदम से बोलती नहीं सर थैंक्यू मैं आटो करके चले आओंगी तो फिर अभी ॥े बेकफस करने के बाद माईशा अपने गlook में कुछ करने के लिए जाती है वा कुछ करती है फिर वो कि नीचे आती है और अपनी मांसे बोलती मांस छोठा रेडी हो गया है कि उससे स्कूल भी तो छोड़ना है तो बोलते हैं ना ना बेटा कुछ और कुछ मिनिट और रुखो मैं लेके आता हूं उसको तो वो जाती है उपर शयाप के रूम में और इधर जो है पंखुरी बैठी वीदियो और वो घूर घूर के बस माईशा को देख रहे थी माईशा एक दो बर देखती ते हैं लेकिन वो नजरे चुरा लेती है तो पंखुरी फिलती है यार क्या यह मुझे इगनोर कर दिये लेकिन क्यों तबी जो प बोलन ही वाली थी कि माईशा सुनो उससे पहले माईशा एकदम सुनत तो मेना मुझे मुझे जल्दी लिले ऑफिस जाने है यह बोल के वह वहां से जल्दी जल्दी उपर चली जाती है और अपने भाई को लेकर वह नीचे आक है रहा इस बाई भी नहीं बूलती है तो अभी तो कितनी खूश लग रहे थे तो अभी क्या हुआ क्या हुआ बोल्टे कुछ ने नहीं का हुआ गलोल तो फिर पंखरी बोलती समय है यार कल इसने गॉड मॉर्निंग भी भूली ओफिस जाते वाद भी बाई भॉला लेकिन आज यह सुछ से ऐसा लग रहा है कि मुझे यह इग्नोर कर रहे हैं तभी जो है वो पलग उसे बलते हैं अरे You Spanish कल रहा है शायद उसे कुछ काम है जैत से मैं तो hoping जब ऑगे इसके मीचप उपन रहा हैं ने हैं 쉽 right उसने बस यह कहा कि उसको काम है आफीस में भाग के ऊपर चली गई पिर भी ना भूले आफीस चली गई अपने भाई को लेकर तो भी पलक एकदम से उनती कल कि क्या हुआ तुमने उससे कुछ का बोले नहीं मैंने उससे कुछ नहीं कहा हमें और इक कोई बात नहीं है तो पलक उसे बुलती ठीक हो जाएगी कोई बात नहीं तो फिर वो जाती है अपनी रूम में और उसका मूड आफ हो जाती है वो बस कुछ सौंग सुमती है और फिर अपनी जो इंडियाग पर उसकी जो बैस्टी है उससे बाते करने लगती है अन्शू से और इधर जो माईशा है उससे पता नहीं अंदर से क्यों थोरा सा बुरा लगता है कि मैंने उनको इग्नोर कर दिया पता नहीं उन्होंने क्या सोच रहे है मेरे बारे में तभी उसके भाई जो है बोलते दीदू कहा हुआ आप परेशान हो तो बोलते नहीं बेटा मैं परेश बूचने हो आप इसकूल जाओ अपना परेश ठीक से करो ठीक है ठीक है मेरे चॉकलेट लाओगे ना बेटा मैं कभी भूलती नहीं हूँ आपकी चॉकलेट है आपको पता है ना बुलते हां I love you तो वह बूलते है ठीक है आप जाईए तो उसकी भाई को इसकूल जोते है फ कुछ इशू सामने आई है तो वो लोग वही सॉल्फ करने की कोशिश कर रहे थे इधर जो पंखुरी का है वो तो भाई उसका सुबह से मोड बहुत जादा आफ हो गई थी तो वो अपने फ्रेंज से बात करती है अन्शू से फिस्थोरी देट मोवी देखती है और नीचे पंखुरी यार नीचे आजा बात सुन तो आति है बुलते क्या हुआ तो इतनी उदा तुझे तेरी फेस में आमेशास से वो लंबी आसी है वही अच्छी लगती है यार यह उदासी क्यों क्या हुआ इमाने तुझे बोला ना उसे शायद कुछ कांग होगी इसलिए शायद उसने जल्दी जल्दी में नहीं बोला इस हो के ना और अगर इग्नोर कर रही है तो भी तो तू बाद में बात कर ले इसके वज़े से तू अपना मोट खराब क्यों करे तो बोलती है यार क्या करूं मेरी तू समझ नहीं रही है मैं जान बुझ के कुछ नहीं करूं बस मुझ इगनोर कर रही है, पता है मैं सब कुछ हैंडल तो कर लेते हूं, लेकिन इसका यह इगनोर मुझसे पता नहीं क्यों बरदाश नहीं हो रही है, तो बुलती यार, मुझे ना कुछ लेने जाना है शॉपिंग में तो बुलते हैं क्या शॉपिंग करने है अरे कुछ कप्रे लेने के लिए जाना है मुझे शॉपिंग तो बुलते हैं तो ठीक है जीजी को कॉल कर दे मैं जाओंगा तेरे साथ तेरे साथ जाओंगी शायद इसे मेरी मुट तो अच्छी हो जाए है तो ह psychiat हां सेही बात है यह तो यह पउलक बीक कॉझ कॉल करते हैं बेर बोलते हैं ऑ Internet ऑप कर्रत करता है पनल से खाल से साथ को हो गाएं तो मुझे आज भाहत जादग हो जाएगे जाएगा मैं एक अधर साइट पर हूँ मैं यहाँ पर मीटिंग है कुछ शाम में मीटिंग है मैं वह चीज ठीक करके फिर आप आउंगा मुझे बहुत लेट हो जाएगी लेट नाइट होगी तो बुलते यार मुझे ना शॉपिंग जानी है कुछ चीज जरूरत है तो बुलते ऑठ ठीक है तो आप एक काम करओ मैं मायशा को भूल देती हूँ उसको ले जाओ कॉर तो पॉलते हैं आप बोल दूना साथ जाएगी तो बॉलते हैं तो पलग बोलते ठीक है देखते हैं तो यह लोग कॉल कट कर देते हैं पंकुरी उससे पुछते क्या हुआ तो फिर वो बोलती है की यार तेरा जीजा तु आज कह रहा है कि उन्हें आने में बहुत लेट ह जाएगी वह भी नहीं आपाएगी तो यह दोनों फिर पंखुरी का तो पहले ही मूड आफ था तो पलक का भी मूड आफ हो जाता दोर ही लोग सोफे पेट जाते तभी जो माईशा के माम और पलक की सासों मत बोलती क्या हुआ बेटे तुम दोनों का यह मूँ उतर क्यों रहे जाएंगे तो माईशा की माम एकदम से बोलता है हाँ तो ठीक है माईशा को बोलो वो ले जाएंगे तभी पलक बोलते है आउंटी आपकी बेटी पता है ना आपको उसके बारे में वो नहीं जाएगी तो माईशा की माम बोलते कैसे नहीं जाएगी रुको मैं मैं कॉल करते मैं बोलो को तो ते कहा हो तो मम मो है मैं मैं ऑफिस हूं इस वक्त मैं इसमें रहती हूँ पहुति है तो कफ़्त बुदी है कुंज रह ज Am bara वे आऑ बें नहीं तुम जल्दी जल्दी काम खतम करके में अगर है तुमसे कुछ क्या है तो बॉलते, ठीक है, मैं खतम करके बस आती हूं. तो जो कॉल कट कर देती हैं , और, फिर बॉलते, ठीक है , तो जो बॉलते हैं, आप उसे ला तो रहे हो लेकिन वह नहीं जाएगी तभी पंखुरी भी जो क्टेन एंति वह नहीं जाएगी कि तो जाएंध कि मोलते कैसे नहीं जाएगी मेरे बेटीया इसका जाने में लेट हो जाएगए जाम-ग्याम करिड़ी हो जाओ मैं तबदक कशान उनba बना लेता हो जाम चुका है शाम हो चुका है और जो माईशा की भाई है उसको भी आंटी ने वापस ले आये थे घर पे और वो आके फ्रेश होके वो छुटा बच्चा है वो तोरा रिस्ट कर ले रिस्ट कर रहा था और फिर इधा जो है पलक पलक जाती है अपनी रूम में वो एक नॉर्मल सा सूट पहन है और जो माईशा है वो तो रेडियो कहते है और वो एक वान पीस पहनती है जो भाई थोरी सी जो वान पीस है वो यह है ना नेट का प्रो डिजाइनिंग जो नेट पे है वो नेट टाइप होती है जो वान पीस जीन्स के साथ पहने थी उसने दूपटा नहीं ली थी बस ऐ से पैने थी और एक शूल्डर पेक बैक हाथ पेक पर्स थी तो लोग रेडियो के बस सुफ़े बैठके माईशा का इंतजार कर रहा था तो तब माईशा आती है घर पे अपने काम खतम करके और सीधा के वह पहले तो हॉल रूम की तरफ देखते हैं कि माया जो पंकुरी और प पर देखते हैं कि अपनी माम के देखती है कि किचन में तो उमके पास जाते हैं माम का आपको कुछ बाते करने थी तो बोलते हैं हाँ सब कुछ ठीक है मैंने तुम्हें यहां किसले बुला बता है वोते हां क्यूं पलक और पंखुरी पलक को शॉपिंग में जाना है तुम उसे ले जावा साप में पंखुरी भी जाएगी तो वो एकदम से बुलते हैं माम क्या आपने मुझे इस वज़ा से यहां पे लाए आप बोल सकते थे ना आपको पता है मैं अपनी काम ठीक से खतम भी नहीं किया है तो वो आंटी एकदम से बुलते हैं मैं तुम्हेरे बार मैं बहुत अच्छी से जानती हूं अगर तुम अपने काम खतम नहीं करती न तो तुम अपने काम में ही होती है तो बोलते हैं मुझे नहीं जाना शोपिंग सां मैं सर को बोल देती हूं तो बोलता हाँ मैं सार लुकाल रहा हूं को सुनों जाओ पलक को जो जो चाहिए वो उसको ले जाओ और ध्यान रखो इन दोनों का तो फिर माईशा कुछ नहीं बोलती क्यों माम से क्यों बहस करेगी तो फिर वो चेंज नहीं करते वो ऐसे ही पलक के पास आते बोलती है तो चलिए मैडम जो पलक को फिर हाथ देथि एटे पिर अचानक उसकी नजर मां पंखुरी की तरफ डिग तो वो जब दिखते हो तो ड्रेस तो असने ठीक पहने थी लेकिन जो उसने जो वान पीस पहने थी वो जो है वो नेट टाइप की थी तो थोरी थोरी जो उसकी बारी की जो प्लीवेस ह तो जब मैशा यह देखती है तो उसे तो जीब तो लगता है लेकिन एकदम से बूलते है मैडम आप यह डेस पहन के जाओगे तो पांखर एकदम से बूलते हैं क्यूं इसमें क्या गलत है तो मैशा बूलते है कुछ गलत नहीं है लेकिन आप काम करो दूपटटा लेलो तो एकदम से बूलते है क्यूं लेनी है दूपटटा क्या इसमें क्या खरब है बोलो मुझे जू मेरी जो मर्जी आये मैं वह पहनूगी तो मैं इस ता कोई मतलब नहीं होना चाहिए तो मैशा बोलती है देखे मेडम बात सुनिये आप यहा के माहौल की बार में नहीं जानती हो आप प्लीज बाते सुनो अपनी जो एक दुपट्टा ले लो प्लीज मेरी बात समझे यह इंडिया नहीं है यह बंगलादेश है यहा के लोगों की सोच थोड़ा डिफरेंट है आ प्लीज चेंज कर लो या तो चेंज करो इस्ट्रेस को या फिर आप एक तुपट्टा ले लो तो चीर जाती है पंखुरी की को सुबह की बात से उससे थोड़ा सा गुसा आया हुआ था कि इसने इग्नोर कर दिया तो वो एकदम से बोलती क्या प्रॉब्लम क्या है तुमार अब मैं खुद के मरजी के कफरे भी ना पहनो और क्या लगा के रखा है यार कि ये इंडिया नहीं है बाला देश नहीं है ये वो अगरा वगरा तुम ना अपनी सोच बदलो बस जिस दिन सोच बदलोगे ना उस दिन सब कुछ ठीक हो जाए गया वो गुस्से में बोलती है मैं आशा तो कुछ नहीं बोलती है फिर वो नजरे जुका लेती है पलक पंखुरी की शुल्डर पर टैप करते हैं कूल डाउन कूल डाउन वो बस ऐसे बोले थी कूल डाउन कर ज्यादा गुस्सा मत करें तुझे इतनी गुस्सा क्यों रही है वो बस ऐसे ही तो बोला तो हर चीज से प्राब्लम है पता नहीं किस दिन यह बोल देगी कि मेडम आप यहाँ पर क्यों हो आफसे तो भई आपकी यहार रहने से मुझे प्राब्लम हो रही है तो फिर जो है माईशा कुछ नहीं बोलती ठीक है चलिए आप तो एक्डम से आगे बढ़ जाती है तो पलक यह बोलती क्या हुआ इतनी गुसा क्यों है तो विल्थी यार छोड चल शौपिंग करता है यह फिर लोग जाते हैं शौपिंग करने के वहां शौपिंग मल जाती है जो मैशा ओ पलक का वह अच्छी से ध्यान रख रहे थे उसकी पीछे पीछे थी यह दोनों पलक पंकुर अब पेांथिए बाल आगे थी मयशा ले पनखुरी पीछ रेंग लिए तो राते हैं और भी किन पर लेते हैं हुफ की पेते हैं तरह आएills को वे जोकर जने देनघन स्वेच मॉय में। दिया पूंग क then तो वो ऐसे लोग थे तो जब वो लोग माशा को देखते हैं तो माशा तो है भई खुबसूरत सवरी जो पंकुरी है वो उसको घूर के देख रही थी क्योंकि जो उसके ड्रेस पहने थी उन्हें सेट पे उसका जो क्लीवेस है वो पूरा क्लीयार दिख रहाता तो भई लड़के लोग तो लफंगेट होते हैं तो जब उन्हें ये नजरा देखा तो भई उनकी तो मन में लाला चा गया तो बस पीछे पीछे गुम रहाता कहीं इदर खरे होके देख रहाता कहीं पीछे पीछे गुम रहाता है ऐसे माइशा ये चीज नोट तो कर लेते हैं लेकिन वो कुछ कहती है नहीं हो बस बलक की पीछे पीछे नहीं लगती है तो जो पलक है वो बलती यार भूख लगी है कबसे हम पैदल चल रहे है मुझे इस मौल पर जो एट फ्लोर पर है वह पर रिस्टॉरंट है हम चाहे तो चल सकते हैं बलता है हाँ हाँ चलो यार मुझे भूख लगी है तो फिर लोग वहा जाते है और जो लड़के है वह भी पीछे पीछे उन सब को जाते हैं लिफ में भी वह लड़के साथ होते हैं और उस लड़कों का जो नजरे हो वो बस पंखुरी की जो क्लीवेच की साइट पर बार बार जा रहा था तो माईशा जब यह देखती है तो एकदम से जो है लीफ के साइट पर जो पलक पंखुरी दोने एक साइट थे तो जो माईशा वो आके पलक की सामने खरी हो जाते है और इससे जो क्या होता है जो माईशा का सुरी जो पंखुरी की जो एक साइट कवर हो जाती है दिख नहीं पा रहे थे वो लगा वो अपने मन में ही बूले थी आरे यार क्या दिस्टरविंग है यार क्या नजार आथा हम तो वस इस लगकी ने सब खराब कर दिया तो फिर यह लोग रेस्टोन पे जाते है जो है कुछ जो है कुछ नेक्स अर्डर करते है जो पंखुरी है वो बर्गर ओर करती है विद जूस और जूस और जो है जो पलओ पलओ उसे पास्ता बहुत पौसंद है तो वो पास्ता ओर्डर करती है और वह भी उरन जूस लेती है तो पलओ मायशा की तरब देके वो ते तुम्हें कुछ कुछ महीं लेना तो मायशा जो है वो बोलती नहीं मूँझे भूप नहीं है आप खाओ थाओ मैं घर तो फिर एक और orange juice order किया जाता है माईशा के लिए तो जो अब ये ऐसा होता है कि जो पलक और पंखुरी दोने एक साइट बैठी थी और जो माईशा हूँ वो एकदम से opposite पलक की बैठी हुई थी तो वो जब juice पी रही थी तभी जो है वो एकदम से उसकी नज़र साइट पर जाती है अधर साइट पर देखते हैं वो तीन लोग तीन चार जो बॉइज है वो लोग गुर गुर के माईशा पंखुरी की तरफ देख रही थी और उस सब को नज़रों का जब पीछा करते हैं त तो अचानक पलक बलती है यार मुझे नब वॉमिटिंग से आ रही थी आ रही है तो मैशे एकदम सुटती है और बुलती है मैं यहां पर वाश्रूम है आये तो उससे साइट पर ले जा रही तो पंखुरी की तरफ देख के बलते है मैं आप खाईये मैं मैं को वहां से लेक च्छाया से चली जाती तो उन लड़को को तो मा कम कम गया हता है तो वह आते है एक दम सी टेबल फर बैट जाता है तो पंखुरी को पैटिकी यह क्या वत्तों मुझे है तो बूलते अजे मेडम काया वत्तामी ऐ है हमें तो बस आप से बात करने है तो पंखरी मैं आपको न जानने की क्या ज़रूरत है क нравले कि कोई ज़रूरत निया हम थो भसनाजरे को आप हमेड जानके क्या करोंगा वैसे आप खुबशुरत बहुत हो नाब क्या है गया कर देखिए परेशान मत किये ये फार ँब तो वो लड़के उससे साथ थोड़ा बत्यमिजी करने लगती उसके हाथ पकड़ने की कुशिश कर रहे तो गोलती है तो क्या हुआ बूख है तो हम भी आपके साथ बूख होना चाहेंगे भाई गौट आपकी फिगर भरत अच्छी है तो फिर जो पंकुरियों एक दम से हाथ हाटा दे तो देखिए आप आपने दाइरे पे रहे और ये बत्यमिजी मत किजिए तो जो लड़का बात करते करते बार बार जो है पंकुरी की ज आख़ को सब्सराइब आपके लिए तो पंकुरी जिए उसका नजरों का पीछा करते तो उसे बहुत बहता नीजी फिल होती है उसे बहुत अजीब लग रहे थी अनीजी होती एंकोंफर्टबल विल हो रही थी तो एक-दमचा बोलते हैं ये क्या बत्रम ऑद्रिश्हा कि यह सुमआ में चोंश भर मुपमिट थे यह उंगी अ जाती में के षिंक-बी odc तो नहीं 200 पर मुभिसे को एहे बिद्वांने थे पर्तरी ओधर के कुछ थे-फिल्ब से और थे फिल्ब्र यह को सब्सक्राइट जो है जब होसा। यहां आने लगता है तो आते आते जब माईशा तो पलक की तरफ ध्यान थी तो जब पलक की नजरे एकदम से जेती तो देखती है कुछ लड़के तीन चल लड़के वह पंखुरी के सार बैठेते और उस धर से ही देख सकती थी किस नजरों से वह देखते हैं तो वह एकदम से सामने देखो तो जब माईशा देखती है तो भाई माईशा जब उस सामने पंखुरी की सामने बैठे लड़के को देखते तो उसको नजरे को देखते तो वह लड़के एकदम से जो है बार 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 बस पंखुरी की जो साइट पे देख रही थी क्लीवेस पे बार बार घ तो पंखुरी को गुसा आ जाता है और वो इदम से जाता है और वो उस लगए के सामने आ जाता है क्या क्या प्रभलम है तो बुलती है तुम घाब बीच में आ गई तो यार नजारे का मज़ा उठाने दो तुम हटो यार से बीच में हड़ी बनके क्यों हटो तो माईशा बोलती है मैंने कहा आप लोग क्या से जाओ तो बोलती है क्यों जाओं तुम्हारा जगा है क्या तुम्हारी बाप ने लिया यह जगा जब ओलर का उस बाप की बात बोलती है तो माईशा की आखे तो भई एक्दम लाल हो जाते है वह एक्दम से उस लरके को कॉलर से पकर किक भस किज के थप्पर लगाती है और उस थपपर की शोर से सब लोग एक्तम से डर जाता है जो पंक्षुरी हो है वह एक्तमसे खरय हो जाता і और फिर वो जो माई्षा है वो तो एक थपर दो थपर प्र तीस थपर मारती है क्या कहा तुमने ? बाब की जगा ? क्या ? कोई लड़की सामने बैठी है तुम इस नजरों से देखें कि लड़कियों की ुज़त नहीं करने हाती। थे ठीट है तो फिर लड़का खुद को छूदा थे और एक्दम की माइशा को धका देता तो माईशा जैसे माईशा को धक्का लगते हैं तो माईशा को और गुसा जाता है तो उस लड़के के साथ जो दो तीन लड़का और थे फिर वो आने लगते हैं तो माईशा एकदम दूसरे को थपर मारते हैं जब दीसरे आते दीसरे को थपर मारते हैं यह लोग की एज बहुत ज जब ये सेन के कुछ लोग देखते तो वोग आजाति हैं। दुनीर मेरी बेहन् को छेयरे ती तो वोग वहां पर कूछ लड़के और थे तो वोग 2-3 लड़के और मारे ब में पूर्पआने लड़की को छेयर गातू में आडरे लटपरू है Pamela मैंने कहा था आपको कि आप अपना ड्रेस चेंज करलो लेकिन आप में नहीं माने देखिए मुझे आपकी कोई भी चीज से कोई मतलब नहीं है लेकिन आपकी responsibility मैंने आप दोनों कोई है पड़ि यही तो अभी आप दोनों की responsibility मेरे उपर है तो अगर आप दोनों के सब कुछ होता है तो इसका जबाब तो मुझे ही देना है ना जब मैंने आपको बोला था कि आप दुपाटा ले लो आपने नहीं ली मैंने आपको कहा कि आप अपना ड्रेस चेंज कर लो आपने नहीं की आप हमाशा कहते हूं तो मैं आपनी मनवर्जी करते हूं जरा आप खुद पे गौर कीजिये मडम और हाँ, मैंने क्या खरब बोल दी, यह इंडिया नहीं है, यह बंगला देश है, यहाँ कि लोगों की मेंटलिटी आपकी वहाँ के जैसे नहीं होते यहाँ कि लोगों के जो माइंड सेट अब थोरी अलग है, यह लोग सीचियोशन नहीं देखते हैं, बस अपने मन गरीब बाते बानाने लगता है यहाँ कि लोग यह नहीं बोलेगे, आप पे कोई सिंपती नहीं दिखाएंगे, यह लोग सीधा आप पे पॉइंट आफ करेगी, कि आप जो इस तरह किसे डेस पहनो हो न, यह गलती आपको ही मनेगी, यहाँ पे कोई यहाँ नहीं होती कि मेरी मर्जी में जो चाहे वो पहन यह वो अभी आप नहीं आई हो यहाँ पे पहले आप यहाँ का मोहा, माहूल को समझो, फिर आप जैसा चाहो ऐसा, वो गुस्से में भोलती है, यह पंकुरी को भी लगता है कि यार उसने पहली ही भोला था, तो फिर कुछ नहीं बोलती, तो पलक एकदम से बोलती है, मैशा कूल डाउन, कूल डाउन, ठीक है, वो समझा दूंगी मैं, कूल डाउन तुम, शान्त हो जाब, तो माईशा बोलती है, तो वो तो शान्त नहीं होती है, वो एकदम से बोलती है, मैणम आपको कुछ और लेना है, मुझे घर जाना है, अगर आप दोनों का हो गया हो, तो चल आते हैं, माईशा का, माईशा तो बहुत गुसे में थी, क्योंकि यार, वो लड़के ने, पदा नहीं, माईशा को क्या होता है, कि बाप की बात सुनके, उसे कुछ जादा ही घुसा आ गया, फिर ये लोग घर आते है, माईशा किसी को कुछ नहीं बोलती है, वो सीधा अप पलक की जो सास, वो पंकुरी को भूलती है, यार, उसकी क्या गलती है, उसने सेही तो भूला, तुम्हें यहां की तो तरीके को कोई पता नहीं है, यार, यहां की लोगों की जो सोच है, वो थूरी अलग है, ये लोग सीचूशन को नहीं देखते है, बस बाते बना लेते है लोगों को बस गलतियों को गिनाने आते है लेकिन आखिर क्या सिटूइशन होगी है यह आप पे जदा नहीं देखिया जाता है और जदातर लर्कियों को यह चीज फेस करने पड़ती है इसलिए वो जानती है इन सब के बारे में इसलिए तुम्हे उसने पहले समझाया कि तुम चेंज कर लो लेकिन तुमने नहीं समझे तो पंखुरी भी भूती है भाप्स से घलती हो गई कर दिख के सॉरी बोल दे उसे पलक बूती है भी है तो थ्यूह के पांखुरी अहता है पिर पलक अपनी रूम में से जाती है जो पंखुरी ऑग work को इसको आप थोरी थोरी डरने लगते है कि वह जब माईशा गुस से पर आ जाती है तो भाई कोई भी उससे डरे तो पंखुरी क्या चीज है तो जब वह उसकी रूम पे तरफ जाती है तो बहुत ज़्यादा घबरा रही थी तो जाती है जो देखती है कि माईशा बैठ पर बै कि पंखुरी आएए तो बहुति है कि आपको तो पंखुरी भूते कुछ बस कुछ बाते कहनिованरी तो बूलते हैं कि मैं कि तरहे से बात करेंगे अर मैं आप को बोला समझाया आ ठीक से की आप चेंज कर लो मेडम वह आपके लिए सही नहीं है तब आपने मुझे इतना सारा बाते सुना दिया तो बोलती यार हो गई ना सौरी मैं नहीं समझी तो वह एकदम से बोलते मेडम हर बार का ना सौरी का कोई मतलब नहीं होता अगर सामने वाला इंसान आपको कुछ बोले कुछ रोके टोके तो उसका कोई वैसी क्रीजन तो होगी ना ऐसे मोँ उठा के तो मैं नहीं बोलूगे वास्ते आप जो भी पहनो मुझे घंटा फर्क नहीं पहनता आप जो आपका जो मान है हूँ आप पहनो उसे मुझे क्या तो यह चीज जो है पंखुरी को धोर असा लग जाते है वो बोलते कि अच्छा तो मैं जो पहनू या ना पहनू तुम्हेरे कोई फर्क नहीं पढ़ता तो यह नहीं पढ़ता तो एकदम उसको कॉलर से पकरती है जो माईशे की कॉलर से पकरती है अच्छा तो जब इतना फर्क नहीं पढ़ता तो वहाँ पे इतना चिला है कि इतना हक्यों जात घर कि लेकिन तुमारा तो भई खतम ही नहीं तुम सूनाटी जा रहे है सुनाटी जा रहे हैं क्या क्या चालती कियो तुम हर बार को तुम सूना दाय। मैं सुनॹती जाओ तो जो माईशा बोलते हैं पहले तो आप मेरा कॉलर छोड़िए यह हर बार का आपका यह चीज होता है हर बार आप मेरे कॉलर पकर लेती हो क्या तो बुलते हैं हाँ तुम्हारी हरकत है यही ऐसी है तो जो माईशा हुए एकदम से उसके कॉलर छोड़ाने की कोशिश करते है तो पंखुरी अपनी पकर और ज़्यादा कर लेती है कसके और इन चक्रमों है जो है वो दोनों गीर जाते हैं तो देखते हैं आगे क्या होता है सेन आज की लिए इतना ही अचले बताये स्टोरी कैसी लगी है आप सबको अगर स्टोरी अच्छी लगी तो लाइक कॉमेंट शेर और तो सब्सक्राइब मैं चैनल यार और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं कोई दूसरा स्टोरी शुरू करू तो बता सकते हो कि कैसे स्टोरी सुनना चाहते हो आप कॉमेंट सेक्षिन पर बताईएगा मैं कोशिश करूंगी तो मिलते हैं अगले एपिसोद में अपनों का अप खुद का ध्यान रखो और अपनों का भी ध्यान रखो और धेर सरा प्यार बातो खुदा आफिस